पूर्णिमा के दिन फुल मून होता है और हर पूर्णिमा शुभ होती है प्राय। अगर आपका चंद्रमा उस दिन चौथा, आठवां, बारहवां भी है, लेकिन पूर्णा तिथि होने से चंद्रमा के अच्छे इफ़ेक्ट जातकों को मिलते हैं। इस दिन आप कोई भी काम करते हैं तो उसमें आपको सफलता मिलती है, क्योंकि ये पूर्णा तिथि शास्त्रों में बताई गई है और पूर्णा तिथि का मतलब होता है हर काम को पूरा करने वाली। तो आप कोई भी काम इस दिन प्रारंभ करते हैं वो पूर्णता को ज़रूर प्राप्त होता है। इस दिन एक ऐसा नंबर बताने वाली हूँ, अगर आप लिखते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा होता है और आपकी ज़िंदगी में बरकत ही बरकत होने लगती है, खुशहाली ही खुशहाली आने लगती है और आपके सब बिगड़े काम तुरंत संवर जाते हैं। ऐसे चमत्कारिक उपाय मैं बताने वाली हूँ, तो वीडियो पूरा देखिएगा और नंबर जानिएगा कि मैं कौन सा नंबर आपको बताने वाली हूँ, किस प्रकार से आपको लिखना है जिससे आपको फ़ायदा मिल सके। Hi everyone, my name is doctor Uma Shree. मेरे चैनल में हमेशा आपका स्वागत होता है। आज भी आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग, बताते रहा कीजिए अपने हालचाल, मुझे अच्छा लगता है जानकर। मेरे जो सब्सक्राइबर हैं खुशहाल ज़िंदगी बसर करते रहें, मेरी ब्लेसिंग्स हमेशा उनके साथ में होती है। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं जो पूर्णिमा पर केंद्रित है। और एक एक आध बात मैं बता बताना चाहती हूँ कि जो पूर्णिमा का जो पंचांग में उल्लेख है 19 तारीख बताया गया है, लेकिन 19 तारीख उदया तिथि है, मतलब पूर्णिमा का उदय है। सूर्योदय के समय जो तिथि विद्यमान रहती है वो उदया तिथि मानी जाती है, लेकिन जो चंद्र दर्शन है वो 18 को ही आपके कर, आपको करने हैं। तो 18 तारीख को भी पूर्णिमा है और 18 तारीख को फुल मून आपको दिखाई देगा, तो चंद्र दर्शन आपको पूर्णिमा के दिन 18 तारीख को ही करने हैं। 19 तारीख यानी रविवार के दिन दस बज के पाँच मिनट पर पूर्णिमा तिथि का समापन हो जाएगा। हालांकि चंद्रमा जो द्वितीय तिथि तक पूर्ण पूर्ण ही फुल, फुल मतलब फुल मून ही, फुल मून ही होता है और द्वितीय का चंद्रमा का दर्शन करना भी बहुत शुभ माना जाता है। लेकिन आपकी जानकारी के लिए मैंने बताया कि पूर्णिमा आप 18 तारीख को ही समझें और चंद्रमा का जो दीदार है 18 तारीख को ही करके उनको उपासना करें। 18 तारीख को ही चंद्र दर्शन करके पूर्णिमा का लाभ लेवें। लेकिन 19 तारीख को जो लोग सत्यनारायण व्रत कर रहे हैं तो उन उनको ये व्रत उस दिन ही करना चाहिए, भगवान विष्णु की पूजा करना चाहिए। मार्गशीर्ष मास की जो पूर्णिमा होती है उसका और भी महत्व है। इस दिन भगवान दत्तात्रेय की उत्पत्ति हुई, हुई थी, उनका जन्म दिवस के रूप में भी इसको मनाया जाता है, तो इसलिए दत्तात्रेय भगवान की भी पूजा इस दिन की जाती है। दत्तात्रेय भगवान त्रिदेवों का आशीर्वाद है। तीन देवताओं की जो उत्पत्ति होती है, इनकी कथा आपने सुनी सुनी होगी। ब्रह्मा, विष्णु और जो महेश हैं, मतलब ब्रह्मा और विष्णु और शिव जी तीनों सती अनुसुईया माता की परीक्षा लेने के लिए आए और उन्होंने शिशु रूप धारण करा और उनके तेज से इनकी उत्पत्ति हुई दत्तात्रेय भगवान की। उन तीनों के तेज से तो इनके संबंध में, सती अनुसुईया के संबंध में कथा आपको मालूम ही होगी और सती के उत्तम तेज से इनकी उत्पत्ति, दत्तात्रेय भगवान की उत्पत्ति को माना जाता है। अत्रि जी ने स्वयं इनका नामकरण विष्णु भगवान के नाम से किया, मतलब उन्हें विष्णु भगवान नाम कर ही इनका नामकरण किया गया दत्तात्रेय। 19 तारीख को जो पूर्णिमा है उस दिन माता अन्नपूर्णा की जयंती है, तो अन्नपूर्णा माता की भी आपको पूजा करनी चाहिए। आपकी रसोई घर में अन्नपूर्णा माता का वास होता है। अन्नपूर्णा माता के आशीर्वाद के लिए इस दिन आपको पूरी रसोई की सफाई करके उनको भोग अवश्य ही लगाना चाहिए और माता का आशीर्वाद प्राप्त करना चाहिए। अन्नपूर्णा माता बेसिकली भगवान माता गौरी ही हैं और जो इस रूप में हमको आशीर्वाद देती हैं। पूर्णिमा 18 तारीख को है तो इसलिए इसका विशेष महत्व है क्योंकि इस दिन शनिवार है, शनिश्चरी पूनम आप इसको बोल सकते हैं। शनि भगवान की पूजा भी इस दिन आपको करनी चाहिए, भगवान हनुमान जी की पूजा भी इस दिन आपको करनी चाहिए। लेकिन ऐसा काम जो आज आपको मैं बता रही हूँ वो आपको अवश्य ही करना चाहिए। राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। अगर भगवान राम की आप पूजा करते हैं जो कि विष्णु भगवान के अवतार हैं, तो न केवल विष्णु भगवान का आशीर्वाद आपको मिलता है बल्कि हनुमान जी भी प्रसन्न होते हैं और हनुमान जी भी आप पर कृपा बरसाते रहते हैं। क्योंकि शनि भगवान भी आप पर कुछ नहीं बिगाड़ सकते, क्योंकि हनुमान जी ने उनके से वचन ले ले रखा है कि जो व्यक्ति राम जी की पूजा करेगा उसका वो अनिष्ट नहीं करेंगे, तो शनि देव भी आप पर प्रसन्न हो जाते हैं। सत्यनारायण पूर्णिमा जो है 19 तारीख को मनाई जाएगी, तो सत्यनारायण का जो कथा करते हैं, व्रत करते हैं, उनको 19 तारीख ही ग्रहण करनी चाहिए। इस दिन भगवान हरि का पूजन करके तुलसी पत्र अवश्य ही अर्पित करें, पीले रंग की पुष्प माला माला चढ़ाएं और सत्यनारायण भगवान की कथा करने वाले को भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी भी कृपा दृष्टि डालते हैं। अब आइए नंबर की बात करते हैं। आपको हल्दी से एक नंबर लिखना है या रोली से भी आप नंबर लिख सकते हैं। हल्दी या रोली में से किसी भी चीज़ का चयन कर लीजिए। उस नंबर को एक प्लेन कागज़ पर भी आप लिख सकते हैं, किसी पत्ते पर भी लिख सकते हैं, केले के पत्ते पर भी लिख सकते हैं। और ये नंबर है मित्रों one eight nine. One eight nine number लिखना है। केले के पत्ते पर लिखें तो बहुत अच्छा है और केले के पत्ते पर नहीं लिखना चाहें तो आप साधारण कागज़ पर भी लिख सकते हैं। वन एट नाइन नंबर लिखने से आपको मंगल देव का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है और सूर्य देव का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है और शनि देव का आशीर्वाद भी आपको प्राप्त होता है। क्योंकि एक अंक जो होता है सूर्य देव का होता है, आठ अंक शनि देव का होता है और नौ का जो अंक होता है वो मंगल देव का होता है। इन तीनों ही जो पाप ग्रह बेसिकली कहे गए हैं, इन तीनों की कृपा आप पर बरसती है। पाप ग्रहों की कृपा बरसने से आदमी की शक्ति बढ़ती है, ह्यूमन बॉडी शक्तिशाली होती है और हर काम करने में समर्थ होती है।
आपके अंदर एक एनर्जी का संचार आप स्वयं करेंगे। तो रोली से लिखिए या हल्दी से लिखिए, केले के पत्ते पर लिखिए, आपको बहुत ज़्यादा पुण्य की प्राप्ति होगी और आप जीवन में सफलता को प्राप्त करेंगे, आपका एनर्जी लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। और पूर्णिमा का जो दिन होता है, चंद्रमा का भी होता है, तो चंद्रदेव के दर्शन आप करिए और ये दर्शन आपको करने हैं 18 तारीख को, क्योंकि 18 तारीख को ही पूर्णिमा बेसिकली कही जाएगी, क्योंकि चंद्रमा का दर्शन आपको रात को ही होते हैं। तो चंद्रमा के दर्शन आपको 18 को करने हैं और जो सत्यनारायण भगवान की पूजा है वो आपको 19 तारीख को करनी है। तो आज का वीडियो आपके लिए कैसा रहा मुझे कमेंट करके अवश्य बताइए। अगर इस वीडियो से आपको कुछ जानकारी मिली तो मुझे लाइक ज़रूर करना और शेयर करना, ऐसी जानकारी सबसे शेयर करना जिससे आपको सबकी ब्लेसिंग्स मिल सके और आपके थ्रू मुझे भी ब्लेसिंग्स की प्राप्ति हो सके। तो आज का वीडियो मैं समाप्त करती हूँ। प्यारे मित्रों, बहुत बहुत धन्यवाद।